हाय, I'm Avani Arya और आप देख रहे हैं Nation Next. Film industry के पहले Superstar Rajesh Khanna ने लगातार पंद्रह हिट फिल्में देते हुए लोगों पर ऐसा जादू कर दिया कि लोग उनकी एक झलक पाने के लिए बेकाबू हो जाते थे। खासकर लड़कियां तो उनकी इतनी दीवानी हो गई थी कि रोजाना उन्हें हजारों लव लेटर्स और शादी के ऑफर्स आते थे। कई लड़कियां तो उन्हें अपने खून से लेटर लिखकर भेजती थी, तो वहीं कईयों ने तो उनके फोटो से ही शादी कर ली थी। Rajesh Khanna की दीवानगी का आलम यह था कि लड़कियां उनकी फोटो तकिए के नीचे रखकर सोने लगी थी। उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ बयालीस को इस पहले सुपरस्टार का अमृतसर में जन्म हुआ था। आज हम Rajesh Khanna से जुड़े कुछ Interesting facts आपको बताएंगे। Rajesh Khanna का असली नाम जितिन खन्ना था। फिल्मों में कदम रखने के बाद उनके अंकल के के तलवार ने उनका नाम बदलकर Rajesh Khanna कर दिया था, जिसके बाद इस नाम ने पर्दे पर इतना कमाल दिखाया कि बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री उन्हें प्यार से काका कहकर पुकारने लगी। Rajesh Khanna ने ईयर नाइनटीन सिक्सटी नाइन से नाइनटीन सेवेंटी वन तक लगातार पंद्रह सुपरहिट फिल्म्स दी। Rajesh Khanna ने बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में आई फिल्म आखिरी खत से की थी। पहली ही फिल्म में Rajesh Khanna को ऑडियंस का काफी प्यार मिला। इसके बाद उन्होंने आराधना, दो रास्ते, खामोशी, सच्चा झूठा, कटी पतंग, सफर, दाग, अमर प्रेम, प्रेम नगर, नमक हराम, रोटी, सौतन, अवतार जैसी कई शानदार और सुपरहिट फिल्म्स दी, जिसके कारण उन्हें रोमांटिक एक्टर के रूप में जाना जाने लगा। ये समय ऐसा था कि जब Rajesh Khanna हिंदी सिनेमा में एक टॉप स्टार बन गए थे। आलम यह था कि बड़े से बड़े फिल्म प्रोड्यूसर उन्हें अपनी फिल्म्स में लेने के लिए हर तरह की कोशिश करते थे। Rajesh Khanna और उनकी आवाज के रूप में किशोर कुमार ये फिल्म्स की पहचान बन गई थी। Rajesh Khanna को सुपरस्टार बनाने में किशोर कुमार के गाने का भी बहुत बड़ा हाथ है। Rajesh Khanna उस समय काफी फिल्म्स करते थे, जिसके कारण उन्हें समय नहीं मिल पाता था। Rajesh Khanna का स्टारडम ऐसा था कि प्रोड्यूसर्स किसी भी कीमत पर उनको अपनी फिल्म्स में लेना चाहते थे। इसीलिए एक बार ऐसा हुआ कि Rajesh Khanna को एक छोटे से ऑपरेशन के लिए हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा था। एडमिट होने के कारण वो कहीं भी नहीं जा सकते थे। जैसे ही ये बात प्रोड्यूसर्स को पता चली तो हॉस्पिटल के दूसरे रूम्स प्रोड्यूसर्स ने बुक कर लिए ताकि Rajesh Khanna को फिल्म की स्टोरी सुनाई जा सके। उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में काका के नाम से पुकारा जाता था और उस समय प्रोड्यूसर और डायरेक्टर्स ऊपर आका और नीचे काका ऐसा बोला करते थे। उस दौरान जिसने भी Rajesh Khanna का स्टारडम देखा है उनका भी कहना है कि उनके बाद ऐसा स्टारडम उन्होंने किसी दूसरे एक्टर का नहीं देखा। बताया जाता है कि Rajesh Khanna के पास एक सफ़ेद कलर की कार थी। जब भी वो किसी प्रोड्यूसर डायरेक्टर से मिलते थे तो लड़कियां उस गाड़ी को चूम लेती थी और वो सफ़ेद गाड़ी lipstick से लाल हो जाती थी। Rajesh Khanna की शादी फिल्म एक्ट्रेस Dimple Kapadia से हुई थी। दोनों की उम्र का फासला काफी ज्यादा था। जब इन दोनों की शादी हुई तो Rajesh Khanna इकतीस साल के थे और डिम्पल सोलह साल की।
इन दोनों की शादी तक का सफर भी काफी इंटरेस्टिंग है। दरअसल डिम्पल अपनी डेब्यू फिल्म Bobby के लिए काम कर रही थी और वो भी दूसरी लड़कियों की तरह Rajesh Khanna की बहुत ही बड़ी फैन थी। जब Rajesh Khanna को यह पता चला कि डिम्पल उनकी फैन है तो उन्होंने डिम्पल को शादी के लिए प्रपोज कर दिया और डिम्पल ने भी बिना देर किए हाँ कर दी। डिम्पल के लिए Rajesh Khanna से शादी करना किसी सपने जैसा था। दोनों ने सत्ताईस मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर को शादी कर ली। कुछ सालों बाद Rajesh Khanna और Dimple Kapadia अलग हो गए, लेकिन दोनों ने तलाक नहीं लिया। राजेश अपनी बेटियों के बहुत करीब थे और नहीं चाहते थे कि उनके तलाक का बुरा असर उनकी बेटियों की जिंदगी पर पड़े। अठारह जुलाई दो हज़ार बारह में इस सुपरस्टार ने मुंबई में आखिरी सांस ली। भले ही काका आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी फिल्में आज भी हमें एंटरटेन करती हैं और आज भी उन्हें लोग याद करते हैं। इस वीडियो के प्रोड्यूसर हैं विक्रांत शांडिलिया, स्क्रिप्ट लिखी है शमानंद तायड़े ने और कैमरा के पीछे हैं नितिन मानकर।
Nation Next.